कहते हैं दिल्ली की सत्ता का रास्ता यूपी से होकर गुजरता है और अब सत्ता में वापसी के लिए कांग्रेस इसी रास्ते को मजबूत करने में जुट गई है। लोकसभा चुनाव में समाजवादी साइकिल पर सवार होकर कांग्रेस के लिए सालों बाद यूपी से अच्छी खबर आई है और आने वाले चुनाव में कांग्रेस यूपी में अपने पैर और मजबूत करने लगी है। देखिए रिपोर्ट।
यूपी के इन दो लड़कों की जोड़ी फिर साथ नजर आने वाली है। उनतीस का फाइनल फतेह करने से पहले तैयारी सत्ताईस के सेमीफाइनल को जीतने की है। बहुमत की लाइन से पहले साइकिल पर ब्रेक ना लग जाए, इसलिए कांग्रेस यूपी में अपना हाथ मजबूत करने में जुटी है। लोकसभा चुनाव में अच्छे प्रदर्शन से उत्साहित कांग्रेस ने करीब ढाई साल पहले ही यूपी के लिए ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया है, ताकि देश के सबसे बड़े सूबे में बीजेपी के विजय रथ को रोका जा सके। और इसके लिए कांग्रेस ने पांच मुद्दों पर दांव खेला है। पहला, आरक्षण। कांग्रेस यूपी की दलित बस्तियों में दलित भोज करेगी और दलित संवाद करेगी। दूसरा, बेरोजगारी। सत्ताईस साल से ऊपर के युवकों के साथ बेरोजगारी के मुद्दे पर जगह जगह संवाद होगा। तीसरा, पेपर लीक। कांग्रेस नेता धरना प्रदर्शन और अभ्यर्थियों के साथ प्रदर्शन में शामिल होंगे। चौथा, महंगाई। महिलाओं के साथ चौपाल कर आधी आबादी को साधने पर फोकस। पांचवा, किसान। कृषि समस्याओं को लेकर किसान पंचायत का आयोजन किया जाएगा।
लोकसभा चुनाव में मिले जनाधार के बाद अब कांग्रेस दो हज़ार सत्ताईस और उपचुनाव को लेकर अपनी प्लानिंग में जुट गई है। इसीलिए कांग्रेस ने फाइव पॉइंट प्लान पर काम करना शुरू कर दिया है। मुद्दों को धार देकर कांग्रेस अपने जनाधार को मजबूत करने की कोशिश उत्तर प्रदेश में करती हुई नजर आएगी।
पहले लोकसभा चुनाव के नतीजों और फिर यूपी में आलाकमान की सक्रियता ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं में जोश भर दिया है और उन्हें फाइव पॉइंट प्लान सत्ता की सीढ़ी नजर आ रहा है। तो वहीं बीजेपी पूछ रही है कि जब सत्तर साल सत्ता में थे तब दलित, युवा और महिलाओं का ख्याल क्यों नहीं आया। उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव भले ही विपक्ष में बड़ी भूमिका में हो, लेकिन दो हज़ार चौबीस के नतीजों ने बता दिया कि कांग्रेस उनके लिए जरूरी और मजबूरी बन गई है।
यूपी में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के एक साथ आने की वजह से यूपी का मुस्लिम वोट बैंक एकमुश्त इंडिया गठबंधन की तरफ शिफ्ट हो गया। कभी समाजवादी पार्टी से परहेज करने वाला मायावती का दलित वोट बैंक भी कांग्रेस की वजह से इंडिया गठबंधन में गया, जिसकी वजह से समाजवादी पार्टी यानी अखिलेश यादव का पीडीए फॉर्मूला हिट रहा। लेकिन इसमें कांग्रेस का डीए यानी दलित और अल्पसंख्यक फॉर्मूला भी जरूर माना जाएगा। कैमरामैन दिवाकर के साथ मयूर शुक्ला, जी मीडिया, लखनऊ।
बदले में कांग्रेस भी यूपी में अपनी खोई हुई सियासी जमीन तलाश रही है और इसी कड़ी में विधानसभा उपचुनाव में दस में तीन सीट कांग्रेस को मिलने की खबर है। इन उपचुनाव का प्रदर्शन भी आने वाले दिनों में गठबंधन के भविष्य पर असर डालेगा। विशाल रघुवंशी, लखनऊ, जी मीडिया।